नाटू कहाँ है जोजो?
मैं यहाँ हूँ। जोजो, क्या वह चूहिया चली गई?
चूहिया नहीं नाटू, चूहा। वह चूहा था। चूहा चला गया।
चूहा बोलो या चूहिया, क्या फ़र्क पड़ता है?
फ़र्क पड़ता है नाटू। चलो पहले बाहर आओ, अब डरने की ज़रूरत नहीं।
नाटू, तुम चूहे से डरते हो।
नाटू, तुम चूहे से डरते हो।
बच्चों, नाटू ने कहा, चूहा बोलो या चूहिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या सचमुच ऐसा है?
नहीं जोजो, चूहा पुरुष या लड़का जाति का है और चूहिया स्त्री यानी लड़की जाति की है। तभी तो आपने कहा चूहा चला गया। चूहिया होती तो आप कहते चूहिया चली गई।
शाबाश, बिल्कुल ठीक कहा।
जोजो, क्या तुम हमें इसके बारे में और बता सकते हो?
हाँ हाँ क्यों नहीं? अकड़म तिकड़म गिली गिली छू। देखो, माली पौधे लगा रहा है और मोर नाच रहा है। मोरनी दाना चुग रही है। लड़का पेड़ के नीचे बैठा है। लड़की पेड़ पर चढ़ रही है। बच्चों, माली, मालिन, मोर, मोरनी, लड़का, लड़की संज्ञा शब्द हैं। सभी संज्ञा शब्द पुरुष या स्त्री जाति की पहचान कराते हैं। यहाँ माली, मोर, लड़का शब्द पुरुष जाति के हैं और मालिन, मोरनी, लड़की शब्द स्त्री जाति के हैं। पुरुष या स्त्री जाति की पहचान कराने वाले शब्द लिंग कहलाते हैं।
हाँ जोजो, पुरुष जाति की पहचान कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे मुर्गा, नाना, भाई, हाथी।
और स्त्री जाति की पहचान कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे मुर्गी, नानी, बहन, हथिनी।
अब मैं समझ गया जोजो, सभी नाम शब्द स्त्रीलिंग या पुल्लिंग होते हैं और वाक्य में शब्द के प्रयोग से लिंग की पहचान होती है।
आओ स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के कुछ और शब्द पढ़ें। स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, लड़की, लड़का, माता, पिता, बहन, भाई, दादी, दादा, नानी, नाना, श्रीमती, श्रीमान, पुत्री, पुत्र, पड़ोसिन, पड़ोसी, मालिन, माली, धोबिन, धोबी, पत्नी, पति, छात्रा, छात्र, मोरनी, मोर, हथिनी, हाथी, सिंहनी, सिंह, चूहिया, चूहा, बकरी, बकरा, घोड़ी, घोड़ा, मुर्गी, मुर्गा।